Hello friends, how are you? I hope you are doing well then I'm good too. Welcome to my YouTube channel E for English and I'm Mohd Akram. Friends, जब हम इस तरह के सेंटेंसेस बोलते हैं, अगर मैं आगरा जाता तो ताजमहल देखता, अगर मेरे पास पैसे होते तो मैं एक बाइक खरीदता, अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो उसे माफ़ कर देता। इस तरह के सेंटेंसेस को बोला जाता है Conditional sentences, जिसमें हम If का यूज़ करते हैं। और If के किस तरह से यूजेस होते हैं, उनको कहाँ का यूज़ करना है, ये आज हम सीखेंगे। So let's start it. Friends, सबसे पहले हम सीखेंगे प्रेजेंट Conditional sentences के बारे में। फ्रेंड्स, इसमें आपको फर्स्ट If का यूज़ करना है, फिर सिंपल प्रेजेंट और फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और फिर उसके बाद आपका सब्जेक्ट आएगा बीच में कॉमा देकर, और फिर सिचुएशन के हिसाब से आपको जो भी यूज़ करना है, will, can, should etcetera, और फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। फ्रेंड्स, एक चीज़ का आप ध्यान रखें, Conditional sentence में कभी भी If के साथ में आपको विल का यूज़ नहीं करना है। अगर वह आएगा तो मैं उससे नहीं मिलूंगा। If he comes I will not see him. अगर मैं आगरा जाता हूँ तो ताजमहल देखूंगा। If I go to Agra I will see the Taj Mahal. अगर तुम उससे पूछते हो तो वह तुम्हें बता सकता है। If you ask him he can tell you. अगर वह आता है तो मुझे यहाँ ठहरना चाहिए। If he comes I should stay here. अगर तुम मुझे पैसे देते हो तो मैं बाइक खरीदूंगा। If you give me money I will buy a bike. अगर तुम सोते हो तो मैं नहीं जागूंगा। If you sleep I will not wake up. So friends, ये थे प्रेजेंट Conditional sentences. अब हम सीखेंगे पास्ट Conditional sentences के बारे में। तो फ्रेंड्स, इसमें आपको If के साथ पास्ट सिंपल यूज़ करना है और वर्ब की सेकंड फॉर्म, फिर सब्जेक्ट और फिर वुड के साथ फर्स्ट फॉर्म। अगर तुम गाते तो मैं तुम्हें सुनता। If you sang I would listen to you. अगर मैं आगरा जाता तो ताजमहल देखता। If I went to Agra I would see the Taj Mahal. अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो उसे माफ़ कर देता। If I were you I would forgive him. Friends, वैसे हम आई के साथ जो है वो वाज का यूज़ करते हैं, लेकिन Conditional sentences में जहाँ पर वाज आता है वहाँ पर हम वर का यूज़ करते हैं, इसलिए हमने यहाँ लिखा है If I were you. अगर मैं क्रिकेटर होता तो सौ शतक बनाता। If I were a cricketer I would make hundred centuries. अगर वह अमीर होता तो वो कार खरीद लेता। If he were rich he would buy that car. अगर उसके पास चाबी होती तो वह बाइक चलाता। If he had a key he would ride a bike. तो फ्रेंड्स, ये थे पास्ट Conditional sentences. अब हम सीखेंगे past perfect conditional sentences. Friends, इसमें आपका पहले If आएगा, फिर सब्जेक्ट, फिर हैड, फिर उसके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, और फिर उसके साथ सब्जेक्ट वुड हैव और फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म। अगर वह मुझे मिला होता मैंने उसे आपके बारे में बताया होता। If he had met me I would have told him about you.
अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो उसे पीट दिया होता। If I were you I would have beaten him. अगर वह तुम्हारी जगह होता तो डॉक्टर बन गया होता। If he were you he would have become a doctor. अगर वह सोया नहीं होता तो वह चोर को पकड़ लिया होता। If he had not slept he would have caught the thief. तो फ्रेंड्स, अब हम जानेंगे इसमें Conditional sentence में आईएनजी को किस तरह से यूज़ किया जाता है। इसमें आपको वुड हैव बीन के साथ में आईएनजी को ऐड करना है। अगर वह मेरी जगह होता तो क्रिकेट खेल रहा होता। If he were I he would have been playing cricket. अगर उसके पास चाबी होती तो वह कार चला रहा होता। If he had a key he would have been driving the car. अगर उसके पास पैसे होते तो वह पतंग उड़ा रहा होता। If he had money he would have been flying a kite. अगर उसके पास फ़ोन होता तो वह मुझसे बात कर रहा होता। If he had a phone he would have been talking to me. Friends, अब हम जानेंगे Conditional sentences में पैसिव वॉइस टाइप के जो सेंटेंसेस होते हैं उनको किस तरह से यूज़ किया जाता है। अगर स्पेन को सेमीफाइनल में हराया नहीं होता तो आज फाइनल खेल रहा होता। If Spain had not been defeated in semifinal Spain would have been playing final. अगर उसके पास वीज़ा होता तो उसे इंग्लैंड भेज दिया जाता। If he had a visa he would have been sent to England. अगर पत्र लिखा नहीं गया होता तो उसे मिला नहीं होता। If the letter had not been written he would not have received. अगर उसे थिएटर भेजा गया होता तो उसने फिल्म देखी होती। If he had been sent to theatre he would have watched a movie.
So friends, आज के लेसन आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसी के साथ आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जैसे मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ वो आपको इंस्टेंटली मिल जाए। So next time I will bring a new lesson for you. Till then be happy, be relax, catch you later.